तो दोस्तों, आज की रेसिपी में हम गाँव के तरीके से राजमा बनाने वाले हैं। आज के राजमा में हम ना तो प्याज डालेंगे और ना ही लहसुन। तो चलिए दोस्तों, हम देर न करते हुए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। राजमा बनाने के लिए हमने एक कटोरी राजमा को भिगो दिया था रात में, तो फूल गया था और छः से सात सीटी हमने कुकर में लगा ली है। अब यहाँ पे मैंने मिक्सर जार लिया है। मिक्सर जार में हम दो टमाटर को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट देंगे। टमाटर काटने के बाद हमने एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा लिया है। अदरक को भी हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट देंगे। उसके बाद एक बड़ी इलायची और दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे और दो चम्मच उबला हुआ राजमा डाल देंगे। ढक्कन बंद करके सभी चीज़ों को बारीक पीस लेंगे। तो यहाँ पे पेस्ट बनके तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं। कढ़ाई में हम डेढ़ कड़छली रिफाइंड तेल डालेंगे। आप यहाँ पे सरसों का तेल भी डाल सकते हैं। तेल गर्म हो जाने के बाद वन फोर टी स्पून हींग डाल देंगे। हींग आप ज़रूर डालना। हींग भुन जाने के बाद दो दालचीनी के टुकड़े और एक बड़ी इलायची डाल दी है। एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा भुन जाने के बाद हरी मिर्च डाल देंगे। सभी चीज़ों को पंद्रह सेकंड के लिए भुनने देंगे। उसके बाद हम पेस्ट डाल देंगे। मिक्सर जार में हमने थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से साफ कर लिया है। तो इस तरीके से हम आधा मिनट के लिए मिक्स कर देंगे। उसके बाद दो चम्मच हम दरदरा कुटा हुआ धनिया पाउडर डाल देंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। आधा चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। मसाले डालने के बाद हमें लगातार चलाते हुए ग्रेवी को छः से सात मिनट के लिए धीमी आंच पर अच्छे से पकाना है, जब तक कि तेल अलग ना होने लगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, तेल अलग होने लगा है। तो अब हम उबला हुआ राजमा डाल देंगे। राजमा डालने के बाद हमें एक से दो मिनट के लिए मिक्स करना है। दो मिनट हो गए हैं, हमने राजमा को अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो कितना परफेक्ट कलर आया है। मिक्स करने के बाद जिस पानी में हमने राजमा बॉईल किया था उसी पानी को हमें डाल देना है। पानी आप अपने ज़रूरत अनुसार डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। मिक्स करने के बाद हमें राजमा को तेज़ आंच पर छः से सात मिनट के लिए पका लेना है, जब तक कि राजमा गाढ़ा ना हो जाए। राजमा में उबाल आ गया है। तो दोस्तों, इस तरीके से आप बिना प्याज बिना लहसुन का राजमा बना सकते हैं। छः से सात मिनट के बाद हमने आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल दिया है। गरम मसाला पाउडर मिक्स करने के बाद हमें राजमा को एक मिनट के लिए और पका लेना है। तो एक मिनट हो गया है, राजमा परफेक्ट बन के तैयार हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। गरम गरम राजमा को हम एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। राजमा को आप चपाती, चावल, पराठा के साथ खा सकते हैं। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे यूट्यूब चैनल @K Home's Cooking को लाइक, शेयर, कमेंट and सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, इससे हमें पता चल जाता है कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है कि नहीं। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।